वे दोनों मर गए तब मैं केली होकर बड़े दुख के साथ इस परवत पर रहने लगी। मेरा कोई अवलंब नहीं रह गया। मैं ऐसा हाय और दुख से आतुर होकर यहां निवास करती थी। इसी समय महानबल प्राकरम से संपन राक्षश कुम्ब करण जो रावन के छोटे भाई थे यहां आये उन्होंने बलात मेरे साथ समागम किया। फिर में मुझे छोड़ कर लंका चले गए। तक पश्चार तुम्हारा जन्म हुआ। तुम भी पिता के समार ही महानबलवान और प्राकरमी हो। अब मैं तुम्हारा ही सहारा लेकर यहां कालक्षेप करती हूँ। उनके भक्त के हाथ से मारे गए। विराद को भी इन्होंने ही मार डाला और इस प्रकार मुझे बहुत दुख दिया। यदि मैं अपने पिता का पुत्र हूँ। तो श्री हरी को अविश्य पीडा दूँगा। ऐसा निश्य करके धीम महान तप करने के लिए चल पड़ा। उसने श्री ब्रह्मा जी की प्रसन्ता के लिए एक हजार वर शोतक महान तप किया। तपच्या के साथ साथ वहमन ही मन इश्ट देव का ध्यान किया करता। लोग पिता महा ब्रह्मा उसे वर देने के लिए गए और इस प्रकार बोले। श्री ब्रह्मा जी ने कहा भीम मैं तुम पर प्रसन हूँ, तुम्हारी जो इच्छा हो, उसके नुसार वर मांग लो। भीम बोला देवेश्वर्त, कमला सन्यदी आप प्रसन हैं, और मुझे वर देना ही चाहते हैं तो, आज मुझे ऐसा बल दीजिए, जिसकी कहीं तुलना ना हो। महरिशी सूत जी कहती हैं, ऐसा कहकर उस राक्षष ने ब्रह्मा जी को नमस्कार किया, ब्रह्मा जी ने उसे अभिष्ट वर देकर अपने धाम को चले गए, ब्रह्मा जी से अत्यंत बल पाकर राक्षष अपने घर आया, और माता को प्रणाम करकी, शिग्रता पुर्वक बड गर्व से बोला, मा अब तुम मेरा बल देखो, मैं इंद्रादी देवताओं तथा इनकी सहायता करने वाले श्री हरी का महन संधार कर डालूँगा, ऐसा कहकर, भयानक प्राकर्मी भीम ने पहले इंद्रादी सब देवताओं को जीता, और उन सब को अपने अपने स्थान से निकाल बाहर किया, तगन अंतर देवताओं की प्रात्ना से उनका पक्ष लेने वाले श्री हरी को भी उसने युद्ध में हराया, फिर प्रसंदता पुर्वक प्रत्वी को जीतना अरम्न किया, पहले पहलवे कामरूप देश के राजा सुदक्षिन को जीतने के लिए आया, वहाराजा के साथ उसका भेंकर युद्ध हुआ, दुस्त असुर्भीम ने ब्रह्मा जी के दिये हुए वर के प्रभाव से शिव के असृत रहने वाले महावीर महराज सुदक्षिन को पराश्ट कर दिया, और सब सामगरियों सहित उसका राज्य सर्वस्व अपने अधिका भग्वान शिव के प्रियभक्त, धर्व प्रेमी धर्मात्मा राजा को भी उसने कैद कर लिया। उसके पैरों में बेड़ी डाल कर उन्हें एकांट स्थान में बन खर दिया। वहां उन्होंने भग्वान की प्रिति के लिए भग्वान शिव की उत्तम पार्थि бли बना कर उन्ही का भजन पूजन आरंभ किया। उन्होंने बारंबार गंगा जी की सुत्य की और मान्सिक स्नान आदि करके पार्थिव पूजन की विधी से भगवान शंकर जी की पूजा संपन की विधी पुर्वक भगवान शिव का ध्यान करके वे प्रणव युक्त पंचाक्षर मं ओम्ना महाश्शिवाय का जाप करने लगे जब इने दूसरा कोई काम करने के लिए अवकाश नहीं मिलता था उनी दिनों उनकी साथ वीपत्नी राजवल्ल वादक्षना प्रेम पुरुवक्ष पार्ति पूजन किया करती थी वे दमपत्ती अनन्यभाव से भक्तों का कल्यान क मोहित हो यग्यकर्म आदी सब धर्मों का लोग करने लगा और सबसे कहने लगा तुम लोग सब कुछ मुझे ही देदो महारिश्यों दुरात्मा राक्षशों की बहुत बड़ी सेनाले उसने सारी प्रत्वी को अपने वश में कर लिया यह वेदो शाष्त्रों स्मर्त्री औ पर गए और भगवान शिव का आराधंत थास्त्वन करने लगे उनके इस प्रकार सुधी करने पर भगवान शिव अतिन्त प्रसंद हो देवताओं से बोले देवगण वै महरिश्यों मैं प्रसंद हूँ वर्मांग तुम्हारा कौन सा कार्या सिद्ध करूँ देवता बोले देविश्वर आप अंतर यामी है अताह सब के मन की सारी बाते जानते हैं आप से कुछ भी छुपा नहीं है प्रोगो महिश्वर कुम्ब करन से उत्पन कंकरटी का बलवान पुतर राक्षश भीम श्री ब्रह्मा जी के दिये हुए वर्दान से शक्ति शाली हो देवताओं क काम रूप देश के राजा सुदक्षिन मेरे स्रेष्ट भक्त हैं उनसे मेरा यह संदेश कह दो फिर तुम्हारा सारा कार्य ही पूरा हो जाएगा उनसे कहना काम रूप देश के अधिपती महराज सुदक्षिन प्रभो तुम मेरे विसेश भक्त हो अताह फ्रेम पुर्वक म तेरा भजन करो दुष्ट राक्षष भीम श्री ब्रह्मा जी का वर्पाकर प्रबल हो गया है इसलिए उसने तुम्हारा तिरस्कार किया परन्तु अब मैं उस दुष्ट को मार डालूँगा इसमें संदेह नहीं है श्री सूत जी कहते हैं ब्रहमणों तब उन सब देवताओं ने प्रसंदता पुरुवक महा जाकर महराज से शंभू की कही हुई सारी बात कह सुनाई उनसे यह संदेश कहकर देवताओं और महरिशों को बड़ा अनंद प्राप्तुवा और वे सब के सब शिक्र ही अपने अप तुरूप से वही थहर गए इस समय कामरूप नरेश ने पार्थिव शिव के सामने गाड़ा ध्यान लगा रख्या था इतने में ही किसी ने राक्षत से जाकर कह दिया राजा तुम्हारे नाश के लिए कोई प्रुश्चरन कर रहा है यह समचार सुनते ही वहराक्षष पित हो था उनको मार डालने की इच्छा से नंगी तलवार हाथ में लिए राजा के पास गया जहां पार्थिव आदि जो सामगरी श्तित्ती उसे देखकर उनके प्रायोजन और स्वरूप को समझ कर राक्षष ने यही माना राजा मेरे लिए कुछ कर रहा है अता है सब साम अगरियो सहित इस नरेश को मैं बलपूर्वक अभीनष्ट कर देता हूं ऐसा विचार कर उस महाक्रोधी राक्षष ने राजा को बहुत दाटा और पूछा क्या कर रहे हो राजा ने भगवान शंकर पर रक्षा का भार सोब कर कहा मैं चराचर जगत की स्वामी भगवान श तलवार चलाई वह तलवार उस समय पार्तिवरिंग का सपर्ष भी नहीं कर पाई उससे पहले शाक शाक भगवान हर वहां प्रकट हो गई और बोले देखो मैं भीमेश्वर हूं और अपने भग्त की रक्षा के लिए प्रकट हुआ हूं मेरा पहले से ही जहेवरत है कि मैं स तब उस राक्ष ने फिर अपना तिरशूल चलाया परंतु शंभुने उस दुष्ट के तिरशूल के भी सैक डोटुबडे कर डाले तदन अंतर शंकर जी के साथ उसका घोर युद्ध हुआ इसमें सारा जगत शुब्द हो उठा तब नारद जी ने आकर भगवान शंकर से प्रार्थना की महारिशी नारद बोले लोगों को भ्रम में डालने वाले महिश्वर मेरे नात शमा कीजिए तिनके को काटने के लिए कुलहडा चलाने की क्या वशक्ता है शिग्र ही इसका संघार कर डाली महारिशी नारद जी के इस प्रकार प्रार्थना करने पर भगवान शंभुने हुंकार मात्र से उस समस्त राक्षष को भस्न कर डाला मुने सब देवताओं के देखते देखते भगवान शंकर ने उन सारे राक्षषों को दग्द कर दिया तजन अंतर भगवान शंकर की कृपा से इंद्र आदी समस्त देवताओं और मुनिश्वरों को शांती म लिए सदा निवास करें यह देश निंदित माना गया है यहां आने वाले लोगों को प्राइदु की ही प्राप्त होता है परंतु आपका दर्शन करने से यहां सब का कल्यान होगा आप भी मुशंकर की नाम से विख्यात होंगे और सब के संपून मनोरतों की सिध्धी करेंगे आपका यह जोतिरिलिंग सदा पूजिनिय और समस्त आपत्यों का निवार्ण करने वाला होगे महारिशी सूत जी कहते हैं ब्राहमनों उनके इस प्रकार प्राथना करने पर लोक हितकारी एवं भक्त वत्सल परमसोतंतर शिव प्रसन्यता पुर्वक वहीं स्थित होगे ओम अग्याए उन्नीस वे इकीस विश्वेश्वर जोतिरिलिंग